पुरूशन जूलर्स वहीं उनके शालरिक और मानसिक विकास में भी एहम योगदान देते हैं। बच्चों को मोबाइल फोन का प्रयोग सिर्फ शिक्षा के लिए करना चाहिए और इसका अधिक प्रयोग बंद करके दिन में 10 से 15 मिनिट कसरत करनी चाहिए। बच्चों को खेल के प्रती प्रोसाहिन करने के उदेशे को लेकर ही स्कूल में स्पोर्स मिटिंग का यूजिन किया गया। जिसमें बच्चों के बीच रसा कसी, कबड़ी और अन्य कई तरह के खेल मुकाबले करवाये जा रहे हैं। कि खेले शारीक और महानसिक विकास दोलों के लिए खेल λέने तो इस स्पोर्ट्स इवेंटमे हमने रहे हैं cœur कि अदिन सर डॉडि gives youcr प्राट लेने के अकॉर्डिंग और उनके पॉजिशन के अकॉर्डिंग उनको सम्मानित किया जाएगा जो नर्सरी क्लास के बच्चे हैं उनके लिए कुछ फ़न गेम्स, वीजिकल चेयर हो गई, बैलों बेस हो गया हमने हर के बच्चों को पार्टिसिपेट कराने के लिए डिफेर्ट डिफेर्ट इफेर्ट गेम्स जो है वो रखी मुथ हैं तो ये इवेंट हमारा 14th और 15th October दो दिन चलेगा स्कूल में के लिए तो मैं अपनी तरफ से अपनी स्कूल की तरफ से यही संदेश देना चाहूंगी कि बच्चों को आजकल एक प्रॉपर गाइडेंस की जरूरत है जो कि उनको घर से और स्कूल से अगर स्कूल वले बच्चों की आप बात कर रहें कि बच्चे किस तरफ जा रही हैं क्या कर रहे हैं वो एट लिस्ट पर्दा करने का कोशिश करें और यह चीज की कोशिश करें कि बच्चे जूट ना बोलें और साथी साथ ऐसी एक्टिविटीज में इंगेश करके उस चीज से बच्चों को दियू रखा जा सकते हैं वोशन जूलर्ज अनमोल रिष्टों के लिए